दोस्तों स्वागत है आप सभी को हमारे channel day to day update में। आज इस वीडियो में Bihar Primary Teacher niyojan से संबंधित लेटेस्ट अपडेट प्रोवाइड कराने वाला हूं। तो इस कड़ी में सबसे पहले मैं आप सभी को ये बता देता हूं कि हमारा जो वेबसाइट है नौकरी कर लो डॉट कॉम पे क्या आज की डेट में नया अपडेट मैं किया हूं। तो यहाँ पे जैसा कि आप सभी बोल रहे थे कि जो नया मेरिट लिस्ट अपडेट किया गया है handicapped कैंडिडेट के आवेदन के बाद में, उसके रिगार्डिंग अपडेट करने के लिए तो मैं ऑलरेडी यहाँ पे कर चुका हूँ आज की डेट में। देखिए यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट वाले सेक्शन में Bihar Primary Teacher Niyojan provisional and final merit list after handicapped candidate applying, ऐसा कुछ हेडलाइंस के साथ मैंने ये पेज जो है क्रिएट किया है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ऐसा कुछ पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए डिस्ट्रिक्ट वाइज सभी जो अपडेट है आपको देखने को मिल जाएंगे, सभी नियोजन यूनिट वाइज यहाँ पे प्रोविजनल और फाइनल मेरिट लिस्ट एक से पाँच और छः से आठ का दोनों यहाँ पे आपको मिक्स मिल जाएगा, अलग अलग मैं नहीं किया हूँ। ओके, यहाँ पे देख लीजिएगा जिलेवार यहाँ पे सभी चीज़ें मैं अपलोड कर दिया हूँ। और एक चीज़ कि अभी तक मैं केवल यहाँ पे नीचे में आइएगा तो मुजफ्फरपुर जिला तक का ही अपडेट किया हूँ। आज रात में बाकी जो चौदह पंद्रह जिले हैं उसका भी मैं यहाँ पे अपडेट कर दूंगा। ये जो जिला है देखिए ये मुजफ्फरपुर का है, ये जो जिला है ये सभी आपको अल्फाबेटिकली अरेंज मिल जाएंगे, ए टू लेकर ए से लेकर जेड के बीच में जो भी जिले हैं ऐसे आपको मिल जाएगा। ओके, मुजफ्फरपुर तक का कर दिया हूँ, चौदह या फिर पंद्रह जिले बच गए हैं। आज रात में मैं समय निकाल कर उसको अपडेट कर दूंगा, कल से वो भी आप यहाँ पे आकर इस पेज पे देख सकते हैं। ओके, दूसरा जो अपडेट है यहाँ पे जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं काउंसलिंग के बाद में उनका लिस्ट के रिगार्डिंग है। तो कल मैं ये पेज क्रिएट किया था और कल के वीडियो में मैं आपको बताया था दो जिलों के रिगार्डिंग इसमें अपडेट दिया था। इसमें आपको तीन जिला और ऐड हो गया है। देखिए कौन कौन से जिला है, पांचों जिला का मैं बता दे रहा हूँ। दो कल ऐड किया गया था और तीन यहाँ पे आज अपडेट किया गया है। देखिए औरंगाबाद है, बेगूसराय है, ओके, उसके बाद में ईस्ट चंपारण, फिर कटिहार और यहाँ पे लास्ट किशन किशनगंज। ओके, तो ये पांच जिलों के रिगार्डिंग जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं पाँच, सात और बारह जुलाई को जिनका काउंसलिंग हुआ था तो ये यहाँ पे अपडेट कर दिया गया है। इसे भी आप चेकआउट कर लीजिएगा और इस दोनों पेज का साथ में साथ वेबसाइट का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। ओके, तो ये रहा आपको वेबसाइट से रिगार्डिंग अपडेट। अभी हम बात कर लेते हैं कि पंद्रह जुलाई की डेट में कहाँ पे कहाँ से किस किस जगह से क्या क्या अपडेट किया गया है और ये मोस्टली जो है न्यूज़पेपर का ही अपडेट है। जैसा कि सबसे पहले अपडेट के बारे में बात किया जाए तो देखिए मुजफ्फरपुर का अपडेट है और इसमें बताया गया है कि पंद्रह सौ नवासी में से आठ सौ तैंतीस सीटों पर हुआ है चयन, डीईओ ने निर्देशक निदेशक से मांगी अनुमति। और इसमें बताया गया है कि सेकेंड फेज में इकसठ नियोजन इकाइयों के मुख्यालय पर होगी काउंसलिंग। देखिए मैं आपको बता देता हूं पढ़ के जल्दी जल्दी ये सभी चीजें। इसमें बताया गया है कि पंचायत नियोजन इकाइयों के लिए हुई काउंसलिंग के दौरान हंगामे व अनियमितता की शिकायत के कारण इकसठ नियोजन इकाइयों की रद्द हुई काउंसलिंग फिर से होगी। हालांकि इन सभी नियोजन इकाइयों की काउंसलिंग अब जिला मुख्यालय में होगी। बारह जुलाई को हुई काउंसलिंग में पारू की अट्ठाईस, गायघाट की सत्रह, साहेबगंज की तीन, मोतीपुर की सात, सकरा की पांच, सरैया की वन और नियोजन इकाइयों की काउंसलिंग रद्द कर दी गई थी।
डीईओ अब्दुल सलाम अंसारी ने इसको लेकर प्राथमिक शिक्षा निदेशालय को पत्र भेजा है। उन्होंने इन इकाइयों को काउंसलिंग सेकेंड फ़ेज़ में जिला मुख्यालय पर कराने की अनुमति मांगी है। पत्र में बीईओ की रिपोर्ट का हवाला देकर लिखा है कि काउंसलिंग केंद्रों पर अभ्यर्थियों ने अराजक स्थिति पैदा कर काउंसलिंग को बाधित कर दिया। केंद्रों पर तैनात अधिकारियों की रिपोर्ट के आधार पर काउंसलिंग रद्द कर दी गई थी। तो यहाँ पे जो भी मैं आपको बताया, ये ब्लॉक का जो काउंसलिंग है ये मैं आपको बताया था। अभी जो बताया पारू के अट्ठाईस, गायघाट की सत्रह, ये सभी जो नियोजन यूनिट है इनका काउंसलिंग सेकेंड फ़ेज़ में हुआ हो, होगा। और ये यहाँ पे इसमें ये बताया गया है कि आपको ये जो काउंसलिंग है जिले लेवल पर होगा। ओके, और यहाँ पे आगे देखिए, जिले में दो सौ पंचानवे पंचायत नियोजन इकाइयों में पंद्रह सौ नवासी पदों पर प्रारंभिक विद्यालय में कक्षा एक से पाँच तक के सामान्य व उर्दू शिक्षकों की बहाली होनी है। इनमें से तेरह सौ छाछठ सामान्य, दो सौ तेईस उर्दू शिक्षक। फर्स्ट फ़ेज़ की काउंसलिंग में आठ सौ तिरासी सीटों पर ही शिक्षक अभ्यर्थियों का चयन हो सका। इकसठ पंचायत नियोजन इकाइयों के सात सौ छह पद खाली रह गए। डीपीओ स्थापना जलालुद्दीन ने कहा कि सम, जमालुद्दीन ने कहा कि सामान्य के आठ सौ तैंतीस व उर्दू के पचास अभ्यर्थियों का चयन किया गया है। सामान्य के पाँच सौ तैंतीस व उर्दू के एक सौ तिहत्तर पद खाली रह गए हैं। तो ये यहाँ का अपडेट है मुजफ्फरपुर का। देखिए बताया गया है इन इकाइयों की काउंसलिंग रद्द हो गई। तो कौन कौन से इकाइयों की काउंसलिंग रद्द हो गई है ये आप चेकआउट कर लीजिएगा और इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर इस पेपर कटिंग को पढ़ना है तो आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे ऑलरेडी आठ सौ से ज़्यादा अभ्यर्थी जुड़े हुए हैं। आगे देखिए, आगे यहाँ पे बताया गया है शिक्षक नियोजन से संबंधित भभुआ नगर का अपडेट है। बताया गया है कि जिले के विभिन्न प्रखंडों में संतावन पद रह गए हैं खाली। हेडलाइंस है कि तीन सौ तिरपन पदों में दो सौ छियानवे अभ्यर्थियों का हुआ है चयन। और यहाँ पे बताया गया कि भभुआ प्रखंड में उनचास अभ्यर्थियों का हुआ चयन। तो ये सभी डिटेल हैं। देखिए क्या बताया गया है कि जिले के सभी प्रखंडों में तीन सौ तिरपन पदों पर शिक्षक नियोजन के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी की गई। काउंसलिंग की प्रक्रिया को पूरी करने को लेकर अधिकारी से लेकर पुलिस के जवान तैनात किए गए थे। सोमवार को तीन सौ तिरपन पदों के विरुद्ध दो सौ छियानवे पदों पर शिक्षक अभ्यर्थियों का चयन हुआ, वहीं संतावन पद खाली रह गए हैं। इस संबंध में जानकारी देते हुए डीपीओ स्थापना दयाशंकर सिंह ने बताया कि जिले में तीन सौ तिरपन पदों पर नियुक्ति को लेकर अभ्यर्थियों का काउंसलिंग की गई। इनमें से दो सौ छियानवे अभ्यर्थियों का नियोजन हुआ और अभ्यर्थियों के अभाव में संतावन पद खाली रह गए। और देखिए भभुआ प्रखंड के बारे में बताया गया है कि प्राथमिक शिक्षा के छठे चरण के पंचायत शिक्षक नियोजन को लेकर सोमवार को शहर के प्लस टू उच्च विद्यालय में अभ्यर्थियों की काउंसलिंग हुई। काउंसलिंग के बाद कुड़ासन पंचायत को छोड़कर सभी पंचायत में चयनित अभ्यर्थियों की सूची का प्रकाशन कर दिया गया। चयनित अभ्यर्थियों की प्रकाशन सूची के अनुसार भभुआ प्रखंड की बाईस पंचायतों में उनचास अभ्यर्थियों का चयन किया गया। भभुआ प्रखंड की डुमरेठ पंचायत में जूली कुमारी और ये सभी नाम दिया गया है, देख लीजिए, सुशील कुमार श्रीवास्तव, दुमदुम पंचायत में प्रीति प्रिया रुइया से, ये सभी नाम दिया गया है, आप इसे चेकआउट कर लीजिएगा। और लास्ट में बताया गया है कि यहाँ पे इन सभी का नियोजन हुआ है, किन किन का नियोजन हुआ है ये नाम यहाँ पे दिया गया है। ओके, नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें तो देखिए <coughs> यहाँ पे बताया गया है कि हद है, शिक्षक भर्ती में फिर घपला, 400 इकाइयों की पूरी प्रक्रिया रद्द। तो वही है ये जो प्रक्रिया यहाँ पे जो अराजकता फैली है उसके रिगार्डिंग ही है कि काउंसलिंग नहीं हो पाया। उसके बा, उसके बारे में बताया गया है कि 400 नियोजन इकाइयों का ये जो है नियुक्ति प्रक्रिया रद्द कर दी गई है और इन नियोजन इकाइयों में गड़बड़ी के मामला प्रकाश में आए हैं। इसमें अधिकांश नियोजन इकाइयां ग्राम पंचायत लेवल की हैं। शिक्षा विभाग की समीक्षा के बाद शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने पूरे मामले की जांच करने और दोषियों पर प्राथमिक दोषियों पर प्राथमिकी दर्ज करने का निर्देश दिया है। अब इन इकाइयों में नए सिरे से नियुक्ति की प्रक्रिया चलेगी। तो ये ओवरऑल है कि 400 नियोजन इकाइयों का यहाँ पे काउंसलिंग रद्द किया गया है। ओके, शिक्षा मंत्री का निर्देश, दोषियों पर प्राथमिक दर्ज करें, इसके रिगार्डिंग मैं जो है कल ही Update दिया था। ओके, तो वो चेकआउट कर लीजिएगा। और इसमें बताया गया है कि वीडियोग्राफी की भी व्यवस्था की गई है, शिक्षक नियोजन में काउंसलिंग की वीडियोग्राफी की व्यवस्था की गई है, इसकी सहायता से इन बिंदुओं की जांच करने का निर्देश दिया गया है। ओके, तो यही सब Update है आज की डेट में। तीन Update मैं आपको प्रोवाइड कराया, ये न्यूज़पेपर के कटिंग से रिगार्डिंग है। और यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है कि 400 नियोजन इकाइयों की प्रक्रिया जो है रद्द कर दी गई है और इन सभी नियोजन इकाइयों की जो काउंसलिंग है वो नेक्स्ट फेज में कराया जाए, मतलब कि जो, जो नेक्स्ट चरण की काउंसलिंग होगी अगला, उसमें इसको सम्मिलित किया जाएगा। ओके, तो अगले चरण की काउंसलिंग में इसको भी पूरा कर लिया जाएगा और बाकी जो भी सीटें बच जाएंगी उनका नेक्स्ट चरण में काउंसलिंग होगी। तो ऐसे ऐसे करके चरण बाई चरण काउंसलिंग होती है बिहार प्राइमरी टीचर के प्रक्रिया में, आप सभी जानते होंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही Update आपको प्रोवाइड कराना था। और मैं, मेरा मानिए तो आप टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिए, आपको सभी पल पल का Update वहाँ पे रियल टाइम में मिलता रहता है। Okay, thank you so much.